साल 2016 में UPSC ने सवाल पूछा था, निम्नलिखित में से कौन सी brahmaputra की सहायक नदी है या फिर नदियां हैं? dibang, kameng, lohit. Brahmaputra तिब्बत स्थित चेमयुंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है, जो सिंधु के उद्गम स्थल मानसरोवर से लगभग 150 किलोमीटर दूर है। तिब्बत में ये नदी पूर्व की ओर लगभग 1800 किलोमीटर बहती है, जहां इसे सांगपो कहते हैं। उसके बाद नामचा बरुआ के पास दक्षिण की ओर मुड़ती है और दिहांग नाम से Arunachal Pradesh में प्रवेश करती है। सादिया के निकट यह असम घाटी में प्रवेश करती है, जहां इसे brahmaputra कहते हैं। असम घाटी से लेकर धुबरी तक यह पश्चिम की ओर बहती है। उसके बाद Bangladesh में प्रवेश कर जाती है, जहां यह ganga नदी से मिल जाती है। Brahmaputra की प्रमुख सहायक नदी बाएं तट में dibang, lohit, धनसिरी और कोपली हैं, जबकि दाएं तट पर सुबनसिरी, kameng जिसका पुराना नाम भरेली है, मानस और teeshta हैं। दुनिया का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली असम में brahmaputra पर स्थित है। इस प्रकार इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ ऑप्शन डी।